आहाहा स्मार्ट लोग आचुकें टी आरेस क्लिप्स हिंदी में आपका स्वागत है गाओं की खासिएत क्या होती है? गाओं की खासिएत होती है कि आप देखो के बड़े ही सिंपल आदमी होते हैं बोथ हार्ड ओवर करोते हैं छलकपट नहीं है हाँ कुछ छल कपटवाले सब जगह मिल जाएंगे लेकिन कम मिलते हैं वहां पर, सिंपल होते हैं, बिल्कुली, हाँ, हरियाना से इतने अटलेट्स कैसे निकल कर आते हैं, हर स्पोर्ट में अटलेट्स होते हैं, कुछ तो है, कुछ तो, मतलब एक जिद्धी पना लगा लो या फिर वहां का ट्रैडिशन बन गया स्पोर्ट आप सुबह चार-पांच बज़े भी ऐसे गाउं से निकलोगे तो सड़क पे आपको बड़े बच्चे बागते होगे नज़र आएंगे तो वो एक पैसन है स्पोर्ट के परती वो चाय ग्राउंड नहीं है मेरे गाउं में कोई ग्राउंड नहीं था हम फिर भी सड़क पे दोड़ लगाते थे तो वो कही ना कहीं वो एक चीज है कि आप फैसलिटी ही नहीं मांगते हैं और हम को यह बिचाई यह बिचाई जिसको करना है निकलता रहे है करते करते कई स्टेडियम में भी जाएगा पिर और और चीज़ेंगा यह पर प्लैटफोर्म में लेंगे पर करो आप बस मेहनत करो मुझे लगता है कि वहाँ स्पोर्ट का एक अच्छा शिस्टम बनाया गया सिस्टम भी है और अभी तो गोवर्मेंट भी काफी स्पोर्ट कर रही है देरे देरे स्टेडियम स मन रहे हैं और वहाँ है खान पान भी दाए जरूरी खान पान बहुत एक बड़ी बता ही हाँ बताईए सो खाना पिना क्या है कि वही है अगर में अपने भैस होती है तो दूद गी पनीर डई सब कुछ और अपना क्योंकि हर्याना है तो वही हर्याली अपना खेत होते हैं सबी के लगबग गाओं में तो और जातर खिलाड़ी अब देखो और खाओ और खाओ और खाना और मेहनत का कॉंबिनेशन होता है तो वह फिर अपने आपी हो जाता है अब वेज हो? नहीं मैंने नोन वेज स्टार्ट कर दिया था बाहर नहीं मिलता वेज बोद मुश्किल होती है मैं वेज ही था लेकिन एक बार मेरा 7-8 किलो वेट ऐसे तूटने लग गया था काफी मैनत तूटनी चल रही थी डाइट कम थी तो ऐसे सुखता आ गया था साथ वाले बोले कि नहीं यार भाई तूं कुछ स्टार्ट कर ले कुछ थोड़ा बुद खा ले यह चीज़ें ज़रूरी है तो बार ओप्सन नहीं मिलते हैं यह डेफिनिटली मानता हूँ मैं खुद वेज हूँ वेज बन चुका हूँ एज 25 तक नौन वेज खाया था अब बाई चॉइस वेज बन चुका हूँ पर डेफिनिटली बॉड़ी एफेक्ट हुए डाइट के बारे में कुछ बताईए क्या खाता हूँ डाइट के बारे मुझे नोन मेज में बहुत ज़्यादा मैं ऐसा नहीं हूँ कि मैं बहुत नोन मेजिटेरियन हूँ कभी-कभी चिकन या फीस या अंडे वसी तना ही है बहुत ज़्यादा चीज मैं निखाता जातर फिर अपना पनीर या इनसे पूरा करता हूँ, मुझे नॉर्मल सैलेड, सैलेड में टोफू या ये चीजें और सब इतरह की सबजियां उसमें डाल लेता हूँ, चावल और कुछ फ्रूट्स, कर्ड, दई वगएरा ये बहुत ज सब्सक्राइट से आप बहुत ज़्यादा खाखा के कुछ ट्रेनिंग भी करने होती है, बहुत ज़्यादा पेटर नहीं बर सकते हूँ, तो हर चीज का कोशिज करते हैं कि वह बैलेंसा बना रहे है, प्रोटीन शेक पीतो हाँ, दिन के एक एक या दो मतलब, बहुत ज़्य यह है, मतलब जो एक बेशिक नीड होती है, दोस्तों कर यह वीडियो अच्छा लगा, तो डेफिनिट्ली हमारी प्लेलिस देख लीजिए, ऐसे ही वीडियो आपको वहां भी मिलेंगे, और डेफिनिट्ली टी आरेस क्लिप्स हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए, कर रेफिनिट्टरी टीक प्लेब कीजिए